लोगसभा चुनाव 2019 मध्यप्रदेश में कॉंग्रिस ने वो शिकस्त देखी जैसी दशिकों में नहीं मिली भाजपा ने न सिर्फ अपनी पिछली सभी 27 सीटे जीती बलकि गुना को भी जोती रादित्य सिंध्या से छटक लिया गुना में भाजपा कैंडिडेट 1,23,000 वोट से जीते हैं इस उमीद्वार का नाम है केपी यादव जोती रादित्य सिंध्या पश्चिम उत्रब्रदेश के प्रभारी बनाए गए थे तो काफी वक्त यूपी में रहे गुना में उनका प्रचार उनकी पत्नी प्रेदर्शन की राजे सिंध्या ने संभाला जोती रादित्य सिंध्या को टिकेट मिलेगा ये प्रश्ण कभी था ही नहीं जब भाजपा की तरफ से इस सीट पर उमीद्वार के नाम की घोशना की गई तो सब हैरान थे ये नाम था कृष्णिपाल सिंग और डॉक्टर केपी यादव का वहीं केपी यादव जो कभी सिंध्या के सांसत प्रतिनिधी होते थे और साल भर पहले ही भाजपा में आये थे केपी यादव की सिंध्या के साथ खूब सारी तस्वीरे हैं इनी में से एक तस्वीर सोशल मीडिया पर तेजी से वारल हो रही है इस तस्वीर में जोती राद लहर का असर रहा और केपी यादव उसी शक्स को हरा कर सांसत बन गए जिनके वो सांसत प्रतिनिती थे एक बार्शिव राज ने एक सभा में केपी यादव को विभीशन बता कर कहा था कि अब भाजपा लंका पतै कर लेगी गुना सीख सिंध्या परिवार का राजनीती गड़ माना जाता रहा है तीन पीडियों से सिंध्या घराने का कबजा रहा है जोती राधित्य सिंध्या की दादी विजे राजे सिंध्या और पिता माधवराव सिंध्या ने जीत कर इतिहास रचा था बिजे राजे सिंध्या छे बार, पिता माधवराव सिंध्या चार बार और जोती राधित्य सिंध्या ने भी चार बार गुणा लोक्सवक्षेत्र का प्रतिनिध्व किया है भाजपा के कृष्णिपाल सिंग ने जोती राधित्य सिंध्या के पसी ने छुड़ा दिये पिल्हाल केपी यादव ने एक अलकल्पनी जीत दर्ज की है अब बात करते हैं केपी यादव की तो केपी यादव का परिवार लंबे समय से राजनीती में है उनके पिता रगुवीर सिंग यादव चार बार गुनाजिला पंक्चायत अध्यक्ष रहे हैं 2004 से केपी सक्रिय राजनीती में आए सिंध्या के खास हुए सांसत प्रतिनीती भी बने अब विधायक बनने की बारी थी महेंदर सिंग कालू खीड़ा के निधन के बाद मुंगा वली से उपचुनाव थी बारी आई